नमस्कार दोस्तों विकास चोधरी आपका बहुत बहुत स्वाद करता हूँ आपके अपने चैनल विकास चोधरी में और लेके हो आपके लिए कमाल का व्लोग दोस्तों आज हमाई हैं MP के अंदर रतलाम में जैसा कि आप देख सकते हैं देखे दोस्तों आपको इटें यहाँ पर दिखाई दे रही होगी ये मेरे दोस्त है अपने दोस्त के घराया थहा इनको मैंनेख बनाने की יए दिलाई है दोस्तों यह देखे जो ये अपने घर पर ही इतों का सकते हैं जासा कि आप वीडियों में देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह के तरीके से एट बनाते हैं, चार से पांच इनोंने लेवर रख्की हुई है, और भट्टा नहीं है इनके पास ठीक है, बट्टे में तो पचार लाग का फर्चा आता है, लेकिन इनके पार भट्टा नहीं है, ये देखिए, जैसे कि आप देख सकते ह हैं, एक गठा इनोंने किया हुआ है, उसमें ये एक साल में दो से तीन लाग अपनी जो इंटे हैं पका लेते हैं, उससे अर्ण कर लेते हैं, मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश यही है, दोस्तों, आपको अगर काम्याब करना है, जरूरी नहीं है, कि आपको ज्याद है नहीं को जड़ी लाते हैं, और मजदूरों को एक रूपै इट के साब से यह पैसा देते हैं, और इट जो मजदूर बना देता है, तो यह अपनी एक घड़ा खूद के, उसमे इट रखोएं, उसमें लकडि यह ला करके, उसको इट को पकाना हा दें और छे हजार रूप एक हिसाब से एक इंट बेश देते हैं एक इट के उपर जो खर्चाता है वो तीन रुपए आता है सारा ठीक है देखिए दोस्ति चासे कि आप देख सकते हैं यह देख कितना बढ़े अजुगाड इन्होंने किया हुआ है छोटा सा और इसको सरकार भी मना नहीं करती क्योंकि कि एक लगुत द्योग में आता है आप यह नहीं मैं आपको यह नहीं बोलूगा कि आपको भट्टा ही लगाना चाहिए अगर आपके पैस पैसे कम है तो आप एक सी डेड़ लाग रुपे में इस किसान की भाती यह काम भी कर सकते हैं इस किसान के पास दो एकड़ जमीन है एक टेक्टरेट रोली है और यह अच्छा खासा अच्छी खासी कमाई कर रहा है यह देखें दोस्त जासे कि आप देखते हैं हमारे दोस्त हैं और बहुत ही बढ़िया जुगाड यह नहीं बनाया हुआ है और इनका जो सपना है आगे चलकर पांस सालों के बाद यह अपना फिर भी पांस साल का इंतियार नहीं किया आपना छोटे से सही इन्होंने जुगाड चलू करते है और इसी से दो तिन लाग रुपे यह आसानी से कमा लेते हैं यह देखें कितनी अच्छी चीट हैं बीच में ने साइड में लगा के बीच में लकड़ी भरी है तो दोस्तों उम्मिद करता हूं आपको जानकर ये अच्छी लगी होगी अगर आपको जानकर ये अच्छी लगी हो ज्यादा ज्यादा कितन भाई को सेयर करें और वीडियो देखने के लिए आपका तही दिल से सुक रिया धन्यावाद थैंक्यू बोजल मिलता हूं नहीं जानकर ये झाल झाल